Hello everyone, welcome back my YouTube channel. और आज मैं शेयर करने वाली हूँ आपके साथ अपनी फ़र्स्ट सहरी और इफ्तारी का व्लॉग। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमने कैसे सब चीज़ों की प्रिपरेशन की। तो यहाँ सबसे पहले अम्मी उठ गई थी दो बजे और अम्मी ने रोटियाँ बनानी स्टार्ट कर दी थी, जिसमें अम्मी ने सिर्फ पाँच से छः रोटी बनाई है। और अम्मी ना दो बजे ही उठ जाती हैं सहरी बनाने के लिए। तो जैसे ही मुझे रोटी बनाने की आवाज़ आई और तो हम ना उठ के बैठ गए और फिर हमने भी अपना व्लॉग बनाना शुरू कर दिया, जिसमें सबसे पहले हमने रख दी रोटी बनने के बाद यहाँ पर ये चाय, क्योंकि ना चाय के बिना तो हमारी सहरी अधूरी है। तो यहाँ पर हमने अदरक वाली चाय बनाई, जो कि बहुत ही ज़्यादा पसंद है हमारे घर में सभी को चाय। चाय के बिना तो हमारा माइंड भी काम नहीं करता, तो इसलिए ना हमने सबसे पहले चाय ही बनने के लिए रखी, जिसमें लौंग भी डाल दी और बाकी बाद में चीनी ऐड करके इसमें थोड़ा सा दूध डाल के तो चाय को हमने रख दिया है बनने के लिए। और जितने हमारी इधर चाय बन करके तैयार होगी तो मैंने दूसरी साइड फैनी बनने के लिए रख दी थी। तो ये बहुत ज़्यादा जल्दी बन जाती है, तो ये बेस्ट ऑप्शन होता है सहरी में बनने के लिए।
ये बहुत ही जल्दी बन जाती है, बहुत कम वक्त लगता है इसे बनने में, चार से पाँच, ज़्यादा से ज़्यादा बस चार से पाँच मिनट लगती है बस।
हाँ। हाँ, और खाने में बहुत टेस्टी होती है।
और खाने में भी टेस्टी होती है, मतलब जो अगर मन ना करे ना किसी चीज़ का तो हम आसानी से इसे मतलब नॉर्मली खा लेते हैं।
तो इधर आप देखिए जो फैनी थी वो जल्दी से बन करके तैयार हो गई। और हाँ।
लेकिन अम्मी ना बार बार बोल रही थी कि टाइम हो जाएगा, टाइम हो जाएगा, जल्दी करो जल्दी करो, लेकिन हम ना अपनी वीडियो बनाने में मस्त थे।
<laughs> लेकिन हाँ, तो ये चाय भी हमारी जल्दी से बन करके तैयार हो गई।
लेकिन इतना हमारी चाय भी आराम से बन गई।
तो अब मैं बना लेती हूँ पराठे। तो पराठे हमने बहुत ज़्यादा नहीं बनाए, सिर्फ तीन ही बनाए थे, क्योंकि अम्मी पापा ने तो पहले ही बोल दिए थे कि हम पराठे नहीं खाने वाले, तो इसलिए हमने सिर्फ तीन ही पराठे बनाए। वैसे हम चार जने थे खाने वाले। तो यहाँ पर ना मैंने लेयर वाले पतले पतले पराठे बनाने शुरू कर दिए थे, तो अब बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बन जाते हैं ये। घी के साथ हम इन्हें सेक लेंगे और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, इसलिए ये खाए भी जाते हैं सुबह में। वैसे तो हाँ।
वैसे तो खाना खाने का इतना मन नहीं होता, सुबह सुबह कौन खाता है, बस ये पराठे क्रिस्पी जो होते हैं इसलिए थोड़ा खाए जाते हैं, इसलिए खा लेते हैं सब थोड़ा थोड़ा।
हाँ, इसलिए सब खा लेते हैं। और अब ना मैंने ना पराठों को जल्दी जल्दी बनाना शुरू कर दिया है, घी लगा करके अच्छे से हम इसको क्रिस्पी कर लेंगे, पतले की वजह से ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएंगे। और अम्मी ना बीच बीच में बोले जा रहे थे कि आप ना सहरी का सारा टाइम निकाल दोगे इस वीडियो की वजह से, तो इसलिए हम फास्टली काम करना हमने शुरू कर
और अम्मी को ना बहुत ज़्यादा फिक्र हो रही थी कहीं ये टाइम ना निकाल दे वीडियो वीडियो के चक्कर में, तो हम ना इसलिए बहुत जल्दी जल्दी कर रहे थे और थोड़ा का
हाँ, लेकिन लेकिन अभी ना काफ़ी टाइम है, पर अम्मी की वजह से हमें लग रहा था कि टाइम ऐसे ही जा रहा है जल्दी जल्दी,
इसलिए हम भी फास्ट फास्ट करने लग रहे थे।
और वैसे ना हम सहरी भी फर्स्ट टाइम बना रहे थे, तो इसलिए अम्मी को ज़्यादा टेंशन हो रही थी कि हाँ।
हाँ, अम्मी को इसलिए टेंशन हो रही थी क्योंकि फर्स्ट टाइम था ना हमारा ये।
और साथ के साथ हमने दो अंडे भी फ्राई कर लिए थे, क्योंकि ना अम्मी ने दाल शाम के टाइम बना करके रख दी थी, तो ये हमने पराठों के लिए बना लिए थे दो अंडे। इसमें हमने मसाले नहीं यूज़ किए हैं, सिर्फ हम इसे काला नमक और काली मिर्च के साथ बनाएंगे तो हमारे जो अंडे हैं जल्दी बन जाते हैं और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं पराठों के साथ। तो आप इसे बना सकते हैं आसानी से सहरी में। और इधर भी दो तीन मिनट में अंडे जो थे फ्राई हो गए हैं और बाकी घर में सब उठ चुके थे सहरी के लिए। लेकिन एक हमारे घर में ऐसा बंदा है जिसको बहुत ही मुश्किल से उठाया जाता है और ये है मेरा भाई। तो यहाँ पर अम्मी ने इसको ज़बरदस्ती की उठाया और अभी भी ये पता है क्या बोल रहा था कि अभी ना सहरी में बहुत टाइम है, अभी नहीं उठ रहा। फिर ये उठ गया और उसके बाद ये अपनी अच्छी सी शकल को वॉश करने लगा।
लेकिन अभी भी अप्पी ये बोल रहे हैं कि अभी ना नींद में है तो अप्पी हाँ चलो सहरी करने के लिए अब बैठ जाते हैं।
है ही नींद में नींद में ही है ये तभी तो इसमें
तो मैंने ना सबसे पहले ले लिया है पराठा पराठा क्योंकि मेरा फेवरेट है। तो मैंने दाल के साथ इसे खाना है। यहाँ मैंने दाल में काफ़ी सारा घी डाल दिया था गरम करके, जो अम्मी ने रात में बनाई थी। तो ये ना दाल के साथ में बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहा था और मैंने टेस्ट टेस्ट के चक्कर में सारा पराठा खा लिया।
वेट बिल्कुल नहीं बढ़ेगा वेट नहीं बढ़ेगा लेकिन
हाँ हाँ क्योंकि ना घी में बना हुआ है इसलिए वेट नहीं बढ़ेगा।
वेट नहीं बढ़ेगा।
तो दूसरी साइड ना भैया ना अंडे के साथ पराठा खा रहा है और बोले जा रहा है कितना टेस्टी है, कितना टेस्टी है। फिर मुझे लगा कि मैं क्यों छोड़ूं और मैंने फिर अंडे के साथ भी पराठा ट्राई करा जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगा।
पराठा ना काफ़ी क्रिस्पी था इसलिए अच्छा लग रहा था वरना सुबह सुबह इतना खाने का मन नहीं करता ना।
हाँ और अब ये आ गई देखो आपकी क्यूटी, इसको भी रोज़ा रखना है।
इसके तो नखरे अलग होते हैं घी से खाना खाएगी बस ये घी से।
हाँ और हाँ ये देखो इसने घी से रोटी ली है और इसे ना अब रोज़ा रखना है। इसको भी लग रहा है कि मैं भी रोज़ा रखूँगी। और अब हमारे घर की जो ये महारानी है ये भी सहरी खा करके फ्री हो गई हैं। तो हमने यहाँ पर ये अपने अपने लिए चाय ले ली है। ये चाय लेने के बाद हमने खाई है थोड़ी थोड़ी सी पहले फैनी, और फैनी खाने के बाद हम चाय पियेंगे। तो यहाँ जो फैनी थी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी थी। तो यहाँ ना हमने फैनी थोड़ी थोड़ी ही खाई है क्योंकि उसके बाद हमें पीनी है चाय। और अब हमारी सहरी हो गई है। तो हमने ना सहरी आधा घंटे पहले ही खा ली अम्मी की वजह से। और इधर अप्पी ने हमें फिर लास्ट में दिए हैं खजूर, और खजूर के साथ हमने अपना रोज़ा रख लिया है। हमारी family में ना सहरी में लास्ट में खजूर ही खाते हैं और इसके बाद हम रोज़े की dua पढ़ेंगे और रोज़ा रख लेंगे। और अब हम सहरी का टाइम पूरा होने के बाद नमाज़ पढ़ लेते हैं और फिर मिलते हैं इफ्तारी में। तो अब हमारा इफ्तारी का टाइम शुरू हो चुका है जिसमें हम इफ्तारी बनाएंगे। और ये हमारी जो क्यूटी थी ये अभी भी ना सो रही है और अप्पी ने इसको हाथ लगा करके उठा दिया। और ये देखिए ये अपनी साफ़ सफाई में लग गई है यहाँ पर उठने के बाद। तो अब चलते हैं किचन की तरफ। तो यहाँ मैं जैसे आई तो मैंने देखा अम्मी ने और अप्पी ने पहले ही चाट बनाने की तैयारी कर ली थी। तो यहाँ पर ये हम मटर वाली चाट बनाएंगे। तो अम्मी ने पहले इसे बॉईल कर दिया था चार पांच सीटी लगा करके। ये देखिए काफ़ी अच्छे से बॉईल हो चुके हैं। तो हम अब इसे बना लेते हैं। मैंने सोचा आपको दिखा दूँ क्योंकि ना बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी थी। पहले हमने इसमें थोड़ा सा घी डाल लेना, इसको अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। और इसमें ये डालेंगे हमने बारीक कट किया हुआ अदरक, एक इंच अदरक का टुकड़ा था, इसमें थोड़ी सी बारीक कट की हुई डाल देते हैं हम प्याज। और इसको ना हमने थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक कुक कर लेना है। हमने इसमें डाल दी है थोड़ी सी अजवाइन, डाइजेशन के लिए काफ़ी हेल्पफुल होती है। और बाकी के हम इसमें सिंपल ही सारे मसाले डाल देंगे। ये देखिए हमने मसाले को डाल करके अच्छे से भून लेना है। मीडियम फ्लेम पर हम इनको भूनेंगे और इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं मटर। तो हमने सारे बॉईल किए हुए मटर इसमें डाल लिए हैं और जिस पानी में हमने ये मटर बॉईल किए थे उस पानी को भी हमने इसमें डाल लेना है। पानी हमने थोड़ा सा ही डालना है इस तरह से। ये देखिए अब हम इसको अच्छे से चला लेंगे ताकि सभी मसाले जो हैं वो मटर में अच्छे से मिक्स हो जाए। और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मटर की चाट हमारी बन करके तैयार हुई थी और देखने में काफ़ी अच्छी लग रही है। और इसमें ऊपर से हम डाल देते हैं ये एक आलू जो कि बॉईल किया हुआ है, इसको अच्छे से मैश करके हमने हाथ से डाल दिया है। तो अब हमने आलू को डाल करके अच्छे से चला लेना है और ऊपर से हम इसमें डाल देते हैं हरी मिर्चें कटी हुई और ये प्याज डाल दिए हैं, ये टमाटर। अब हम इसमें डाल देते हैं ये इमली का पानी। आप चाहें तो इमली के पानी की जगह नींबू का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इमली के पानी से जो ना हमारी चाट बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए इन्हें अच्छे से मिला लेते हैं और ये जो हमारी चाट थी ना बहुत ज़्यादा टेस्टी और अमेजिंग बनी है।
तो अब हमारी जो चाट है वो बन करके तैयार है और अब हमने इसको कर दिया है साइड में। अब हम बना लेते हैं आलू के पकौड़े। और ये हमने ऑयल अच्छे से गर्म कर लिया था पहले ही। और ये बेसन का जो बैटर है ना, ये मेरी छोटी बहन ने तैयार किया था, जो कि बिल्कुल पतला है। और ये देखिए पकौड़े भी कैसे बन रहे हैं, लेकिन मैंने बाद में इसमें थोड़ा सा बेसन और ऐड करके इसको सही कर लिया था। तो मेरी जो छोटी बहन है ना, उसको लग रहा था कि मैं भी आज iftar में हेल्प करूँ, तो इसलिए उसने ना बैटर ज़्यादा ही पतला कर दिया, लेकिन उसे हमने एडजस्ट कर लिया। और ये देखिए बाद के जो हमारे पकौड़े हैं ना, काफ़ी अच्छे बने हैं। इसमें बेसन हमने मिला करके अच्छे से इसको सही कर लिया था और थोड़ा सा भी हमने इसमें नमक भी डाल दिया ताकि ये एकदम परफेक्ट बने। ये देखिए कितने ज़्यादा फूले और क्रिस्पी बने हैं हमारे पकौड़े। और अगर आप भी एकदम परफेक्ट पकौड़े बनाना चाहते हैं तो आपके लिए हम वीडियो अपलोड कर देंगे ताकि आपके जो पकौड़े हैं वो एकदम बढ़िया और अच्छे से बन करके तैयार हो जाएँ। तो इधर हमारे आलू के तो पकौड़े बन करके तैयार हो गए और बाकी का हमारा इतना सारा बैटर बच गया था, उसको भी एडजस्ट करना था। तो मेरी बहन ने अपनी गलती से बचने के लिए पहले ही प्याज को कट करके रख दिया था और फिर बोलने लगी कि अम्मी के लिए प्याज के पकौड़े बना दो। लेकिन प्याज के जो पकौड़े हैं बहुत ज़्यादा टेस्टी बने थे और मुझे अभी हंसी आ रही थी क्योंकि ना उसने अपनी गलती छिपाने के लिए प्याज के पकौड़े भी बनवा दिए, जो कि बाद में सबने बहुत ज़्यादा तारीफ़ करी। लेकिन वाकई में जो प्याज के पकौड़े थे ना बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी बन करके तैयार हुए थे। तो पता है ना मेरी बहन बाद में क्या बोल रही थी कि ये ना मेरा हाथ का कमाल है जो कि ये पकौड़े इतने ज़्यादा टेस्टी बने। और इधर हमारे दोनों तरह के पकौड़े बन करके तैयार थे। तो अब हमने बनाना शुरू कर दिया बूंदी वाला रायता। ये जो मट्ठा है ना, ये घर का ही बना हुआ था, तो ये काफ़ी सारा था। हमने थोड़ा सा इसमें निकाल करके बाद में पीने के लिए रख दिया और बाकी का हम बूंदी वाला रायता बना लेते हैं। और यहाँ पर ये बचा है एक लीटर के आसपास मट्ठा, जिसमें मैंने कुछ सिंपल ही मिर्च मसाले डाले। वैसे दही के साथ भी जो रायता है ना बनाया जाता है। और ये देखिए इसे चलाने के बाद मैं इसमें बूंदी डालूंगी, जिसको मैंने थोड़ी देर पहले फ्लो करके रख दिया था पानी में। अब मैंने इसको निचोड़ निचोड़ करके डाल लेना है। हमारा रायता कुछ ही मिनटों में बन जाता है। और इसमें अब लगा देती हूँ मैं जीरे वाला तड़का। तड़के से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रायता हमारा बन जाएगा। और जब हम इसको सर्व करेंगे ना तो इसमें हम गार्निशिंग के लिए धनिया पत्ती लगा लेंगे। तो हमारा झट से जो बूंदी वाला रायता तो बन करके तैयार हो गया। और अब हम कर लेते हैं फ्रूट्स कट करने की तैयारी। तो सबसे पहले मैंने कट किया है तरबूज। और ये ना तरबूज मेरा भाई लेकर के आया था और जब लाया था ना तो पता क्या बोल रहा था कि ये ना बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो जैसे ही मैंने इसको बीच में से कट किया और मैंने देखा तो इसमें तो तरबूज से ज़्यादा निकला छिलका। तो जैसे ही मैंने उसे बाद में दिखाया तो बोल रहा कि मुझे क्या पता, और हंसने लगा। लेकिन अब क्या हो सकता है, अब कट तो करना ही है। फिर मैंने भी अपना स्टाइल मार के इसे कट करना शुरू कर दिया। और मैं आपको इस तरबूज की एक खासियत और बता देती हूँ ना, खाने में ना बिल्कुल फीका निकला, लेकिन बाद में हमने इसको एडजस्ट करने के लिए इसमें चाट मसाला और काला नमक डाला तो ये ना फिर थोड़ा सा ठीक सा हो गया, उससे ना इसका टेस्ट थोड़ा ठीक आने लगा। फिर ये हमने खा लिया। और मैंने अब इसको निकाल लिया है जल्दी से प्लेट में, क्योंकि ना iftar के टाइम में सिर्फ आधा घंटा बचा है, इसलिए जल्दी जल्दी अब मुझे फ्रूट्स कट करने हैं। तो मैंने अब कर लेने हैं केले कट। तो यहाँ पर मैं सिर्फ तीन ही केले कट कर रही हूँ, क्योंकि हमारी family में ना केले बहुत कम खाए जाते हैं, तो इसलिए मैंने ना सिर्फ तीन ही केले कट किए थे और ये हमारे लिए काफ़ी भी हो गए थे।
और अगर इन केलों का बनाना शेक बना लेते ना तो ये केले भी कम पड़ जाते।
हाँ। और भैया तो बिल्कुल ही नहीं छोड़ता, मुझे पता है।
अरे कोई भी घर में कोई भी नहीं छोड़ता, सबको पसंद है बनाना शेक तो।
सबको बहुत पसंद है बनाना शेक तो। और ये फिर बाद में मैंने रखे हैं इसमें अंगूर। हमारी family में अंगूर ना सभी को बहुत ज़्यादा पसंद है।
अंगूर तो ज़्यादातर सभी को पसंद होते हैं और सभी को।
हाँ और ये चाट मसाला डाला है और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए तरबूज को, क्योंकि ना फीका था। अब इसकी हम ना चाट बना लेते हैं थोड़ी सी अम्मी के लिए। अम्मी बोल रही थी कि मुझे ना चाट पसंद है तो फ्रूट्स की हमने चाट बना लेनी है। इसमें हमने सभी फ्रूट्स डाले और ये हमने थोड़ा सा इसमें पपीता भी कट करके डाला है।
रमज़ान में ना थोड़ा दिमाग ऐसी हो गई खीरा है ना कि पपीता है ये पहले पहले।
हाँ खीरा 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 है, खीरा और ऊपर से दही डाल दिया, उसमें थोड़े से हमने मसाला डाल दिया, चाट मसाला और इसका अच्छे से मिक्स कर दिया। हमारी जो ना फ्रूट चाट भी बन करके तैयार हो गई। अब हम लगा लेते हैं इफ्तारी, क्योंकि ना इफ्तारी में टाइम बहुत ज़्यादा कम बचा है। तो पता है ना, एक साइड ना मेरी बहन ऑरेंज छील रही थी और बार बार बोल रही कि मेरी भी वीडियो बना लो, मेरी भी वीडियो बना लो, लेकिन मैंने ना सिर्फ़ अपने ही फ्रूट्स कट करते हुए वीडियो बनाई।
क्योंकि मुझे मुझे ना ये मुझे तो ये कैमरा मैन बना देते हैं, मेरी वीडियो बनाते ही नहीं।
<laughs> ले, लेकिन मैंने अपनी ही बनवा ली पहले। तो फाइनली हमने पूरी इफ्तारी को अच्छे से लगा लिया और रोज़ा खोलने में भी बहुत ही कम वक्त है तो इसलिए हम पहले दुआ कर लेते हैं। क्योंकि कहते हैं ना कि इफ्तारी के टाइम पर अल्लाह पाक बंदों के बहुत ज़्यादा करीब होता है तो इसलिए हमारी जो सभी दुआएँ हैं वो कबूल हो जाती हैं। तो हमारे घर में सबसे पहले दुआ की जाती है इफ्तारी के पहले और अब हमने सबने दुआ करी और इसी तरह से अब इफ्तारी का टाइम हो चुका है तो अभी हमने थोड़ी थोड़ी इफ्तारी करी है और इसी बीच हो जाती है अजान तो हमने सबसे पहले पढ़ लेनी है नमाज़ तो नमाज़ पढ़ेंगे और उसके बाद हमने करनी है अपनी इफ्तारी को कंप्लीट। तो हमने नमाज़ पढ़ने के बाद यहाँ पर अपने फ्रूट्स खाए और ये मेरी बहन को ऑरेंज बहुत ज़्यादा पसंद थे तो उसने ऑरेंज खाए और अम्मी की फेवरेट ये फ्रूट चाट अम्मी को बहुत ज़्यादा पसंद आई। अम्मी बोल रही थी कि चाट बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है। तो इन्हीं सभी चीज़ों के साथ हमारा व्लॉग कंप्लीट होता है और हमें कमेंट्स में बताना कि आपको हमारा ये व्लॉग कैसा लगा और अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।